नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका मेरे YouTube चैनल SCHOOL MATHEMATICS में। दोस्तों हमेशा की तरह एक बार फिर मैं आपके लिए एक अच्छा सा क्वेश्चन लेके आया हूँ। काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है दोस्तों। तो ये percentage से रिलेटेड है। तो देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन क्या है, फिर हम इसको सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन है दोस्तों हमारा कि price of an item is increased by ten percent and then decreased by ten percent, what is net change. Question का मतलब ये है दोस्तों कि कोई आइटम है दोस्तों, उसकी जो प्राइस है उसको पहले टेन परसेंट बढ़ा दिया जाता है और जो बढ़ी हुई प्राइस है दोस्तों या न्यू प्राइस है उसको अगेन टेन परसेंट डिक्रीज कर दिया जाता है। तो हमसे पूछा जा रहा है दोस्तों कि जो सबसे पहले इसकी प्राइस थी और सबसे फाइनल जो प्राइस है, तो फाइनल प्राइस जो हमारी सबसे ओरिजिनल प्राइस है उसमें कितना चेंज आया है, या कह सकते हैं कितने परसेंट का चेंज आया। तो इसमें मान लेते हैं दोस्तों, सबसे पहले जो हमारी ओरिजिनल प्राइस थी उसको x भी मान सकते हो दोस्तों या हंड्रेड भी मान सकते हो, दोनों ही केस में अच्छा रहेगा। तो सोल्यूशन तो लिखेंगे इसमें दोस्तों, let original price, original price of object equals to x। मान लीजिए कितना रुपया है इसका ओरिजिनल प्राइस, कितना दोस्तों इसका x रुपया है। तो दोस्तों जब हम इसके प्राइस को टेन परसेंट इंक्रीज कर देंगे तब कितना हो जाएगा दोस्तों, तो when price is increased, increased by ten percent, तो न्यू प्राइस क्या हो जाएगा दोस्तों इसका, न्यू प्राइस, न्यू प्राइस पहले था दोस्तों ये एक्स रुपया और इसमें ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज किया गया, सॉरी टेन परसेंट इंक्रीज किया गया, तो क्या लिखेंगे आप, टेन परसेंट ऑफ एक्स। तो ये हो जाएगा दोस्तों x plus ten by hundred, of का मतलब दोस्तों इंटू होता है, इंटू एक्स। और दोस्तों अब क्या होगा, टेन से हम हंड्रेड को कट करेंगे यहाँ पे तो टेन आएगा यहाँ पे, ये होगा दोस्तों x plus x by ten, इसको हम सॉल्व करेंगे, यहाँ एलसीएम हो जाएगा दोस्तों टेन, तो ये हो जाएगा टेन इंटू एक्स हो जाएगा टेन एक्स प्लस एक्स।
और ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे इलेवन एक्स बाई टेन। तो दोस्तों ये हो गई हमारी न्यू प्राइस। अगेन दोस्तों क्या किया जाता है कि इस प्राइस को जो न्यू प्राइस है हमारा उसको टेन परसेंट डिक्रीज किया जाता है। तो new price new price is decrease decreased by ten percent. तो फाइनल प्राइस क्या हो जाएगा दोस्तों इसका? फाइनल प्राइस दोस्तों सबसे पहले कितना था नई प्राइस है इसकी? इलेवन एक्स बाई टेन। और डिक्रीज का मतलब दोस्तों होता है माइनस करना, तो कितना हो जाएगा दोस्तों? माइनस टेन परसेंट ऑफ किसका दोस्तों? टेन परसेंट जो बाद में जो प्राइस हो गई है, तो ये है eleven x divided by ten. तो ये कितना होगा दोस्तों यहाँ पे? Eleven x by ten, ten percent का मतलब दोस्तों टेन बाई हंड्रेड, ऑफ का मतलब इंटू, ये हो जाएगा दोस्तों इलेवन एक्स बाई टेन। अब दोस्तों ये टेन से टेन कैंसिल हो गया और ये हो जाएगा दोस्तों eleven x by ten minus eleven x by hundred, इतना हो गया दोस्तों। और अब क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे हम एलसीएम ले लेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पे, ये हंड्रेड हो जाएगा एलसीएम। तो टेन से हंड्रेड को डिवाइड करेंगे ten, eleven into ten one hundred ten x minus hundred से हंड्रेड को डिवाइड करेंगे दोस्तों वन आएगा, तो इंटू इलेवन एक्स। और दोस्तों ये माइनस करने के बाद कितना आएगा, जीरो है यहाँ पे वन है तो टेन माइनस वन हो जाएगा नाइन, यहाँ है दोस्तों वन, यहाँ बचेगा दोस्तों ज़ीरो, तो यहाँ से कितना हो जाएगा दोस्तों ये नाइन बचेगा दोस्तों, तो कितना हो जाएगा ninety nine x divided by hundred. तो हमने दोस्तों देखिए प्राइस को कितना लिया था यहाँ पे, प्राइस को लिया था एक्स और फाइनल कितना हो गया दोस्तों ninety nine x by hundred. तो कितने की कमी आई दोस्तों, डेल्टा एक्स लिख सकते हैं, कितने की कमी आई दोस्तों, एक्स था फिर हो गया minus ninety nine x by hundred. तो आप सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा hundred into x minus ninety nine x divided by hundred, ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे एक्स बाई हंड्रेड। तो इतने का चेंज आया दोस्तों, चेंज आप कह सकते हो, चेंज प्राइस चेंज। तो percentage कितना हो जाएगा, percentage चेंज, तो ये हो जाएगा दोस्तों इतने का चेंज आया है एक्स बाई हंड्रेड और ओरिजिनल कितना है एक्स। दोस्तों हमेशा हम ओरिजिनल पे निकालते हैं जिसके रिस्पेक्ट में पूछा है चेंज, इंटू हंड्रेड परसेंट। तो कितना हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे x by hundred into x into hundred percent, तो हंड्रेड से हंड्रेड कटेगा दोस्तों, एक्स से एक्स वन, तो ये आएगा दोस्तों वन परसेंट का चेंज हुआ। और चेंज का मतलब क्या हुआ कि ये डिक्रीज, वन परसेंट डिक्रीज।
तो वन परसेंट की दोस्तों ओवरऑल इसमें कमी हुई। तो दोस्तों आप ये मत सोचना कि टेन परसेंट इंक्रीज़ किया गया और अगेन टेन परसेंट डिक्रीज़ किया गया तो उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ऐसा नहीं दोस्तों। उसकी जो फाइनल प्राइस है एकदम वो शुरू वाली प्राइस से वन परसेंट क्या हो जाएगा दोस्तों, कम हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहा आपका आज के वीडियो में एक क्वेश्चन मैंने और कंप्लीट किया, और दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन मैं लाता रहूँगा, और तब तक के लिए दोस्तों बाय।